हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jayshri stitching में। तो फ्रेंड्स, बहुत से लोगों के सामने ये समस्या होती है कि गले के अकॉर्डिंग हम shoulder कितना लें, गले की चौड़ाई कितना लें। तो ये सब हमें कटिंग करते वक्त, ब्लाउज की कटिंग जब हम करते हैं तो उस समय हमें ये सब सवाल आता है कि हम इसका shoulder कितना लें, चौड़ाई कितना लें। तो देखिए, हमारा जो ब्लाउज है वो हम बोट नेक में बनाते हैं, कॉलर नेक बनाते हैं या फिर डीप नेक में भी बनाते हैं, या नॉर्मली जो हमारा गला होता है साढ़े नौ या दस इंच का, तो उसमें भी हमें ये सवाल आता है कि हम इसका shoulder कितना लें और गले की चौड़ाई कितना लें। तो आज के वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो देखिए, हमारा जो कॉलर नेक होता है, बोट नेक होता है और हमारा जो डीप नेक होता है, उसमें हमें उसी के हिसाब से shoulder लेना होता है और गले की चौड़ाई लेना होता है। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक सीधा लाइन खींच देती हूँ। ये देखिए, इस तरह से एक स्केल की मदद से ऐसे लाइन खींच देंगे। अब देखिए, हमें यहाँ पे सबसे पहले हम जानेंगे कि हम कॉलर नेक में हमें shoulder कितना रखना होता है। तो हम जो बॉडी measurement लेते हैं तब हमारा जो shoulder आता है तो वो shoulder हमें यहाँ पे पूरा पूरा लेना होता है। तो चलिए, जैसे मान के चलते हैं किसी का shoulder चौदह इंच है तो उसका हमें यहाँ पे हाफ करना है, है ना। तो उसका हम अगर हाफ करते हैं तो अगर चौदह इंच shoulder है तो उसका हाफ करते हैं तो हम यहाँ पे सात इंच लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे हमें सात इंच उसका shoulder लेना है। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पे इस तरह से टेप रखेंगे और चौदह इंच shoulder है तो उसका हाफ करेंगे और यहाँ पे सात इंच पर देखिए, ये यहाँ पे सात इंच पर मैं इस तरह से ये मार्क कर लेती हूँ। अब देखिए, ये तो हो गया सात इंच का हमारा shoulder, पर हमें यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन भी ऐड करना होता है। तो देखिए, इस तरह से यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन भी यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो अब इसके बाद देखिए हमारा ये कितना हो गया, ये हमारा साढ़े सात हो गया। तो सेम निशान हम नीचे की तरफ भी लगा लेते हैं इस तरह से। तो ये हमारा पूरा साढ़े सात इंच का shoulder होगा। अब हम देखिए यहाँ पे एक लाइन खींच देते हैं। तो ये जो हम यहाँ पे shoulder ले रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये हम छत्तीस साइज के चेस्ट के हिसाब से यहाँ पे मैंने ये मार्किंग की है। तो इस तरह से मैं अब सबसे पहले एक लाइन खींच देती हूँ, सीधा कर देंगे इसको। और ये जो मैंने armhol लिया है वो भी सा, साढ़े सात इंच ही लिया है। तो कॉलर नेक में आपको ये जितना आपका shoulder है उतना ही हमें armhol भी लेना होता है। तो यहाँ पे देखिए, इस तरह से मैंने ये बॉक्स बना दिया है।
अब हमने जैसे कि मैंने आपको बताया था छत्तीस साइज़ के हिसाब से हम यहाँ पे ये shoulder ले रहे हैं। तो यह नौ इंच पर मैं इसका फोर पार्ट लूँगी छत्तीस का और नौ इंच पर इस तरह से निशान लगा के ड्रॉ कर लेती हूँ armhol को। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे ये armhol ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए इसके बाद अब हम समझते हैं कि देखिए बोट नेक अगर हमको बनाना है तो उसमें हमें shoulder कितना लेना है। तो इसी हिसाब से हमें देखिए जो हमने shoulder लिया था ये चौदह इंच आया था और हाफ इंच हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन का दिया है। तो इसमें हमें देखिए बोटनेक अगर हम बनाते हैं तो हाफ इंच हमें इसमें कम करना होता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से जो हमने हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया था वो तो मार्जिन का था, पर जो हमारा ये पूरा ही है साढ़े सात इंच है, तो इसमें हमें बोटनेक जब हम बनाते हैं छत्तीस साइज़ में तो यहाँ पे हाफ इंच कम करना है। तो हम ये कितना लेंगे shoulder, देखिए सात इंच लेंगे। तो सात इंच में देखिए इस तरह से बराबर है सात इंच है। अब नीचे की तरफ भी मैं सात इंच पर इस तरह से निशान लगा लूँगी। तो यहाँ पे देखिए जब हम बोटनेक बनाते हैं तो उसमें हमें आ, सात इंच shoulder लेना होता है। अब देखिए इस तरह से लाइन में खींच देती हूँ और सात इंच shoulder है तो उतना ही हमें armhol भी लेना है। ये देखिए इस तरह से सात इंच पर मैं इसका निशान लगा देती हूँ। अब इसको भी हम थोड़ा सा सीधा कर देते हैं इस तरह से। अब देखिए ये जो हमने छत्तीस साइज का हमने फोर पार्ट लिया था नौ इंच, तो चेस्ट साइज में कोई बदलाव नहीं होगा बोट नेक में। तो देखिए यहाँ पे सेम मैं नौ इंच पर इसमें भी निशान लगा लेती हूँ। देखिए इस तरह से। तो बोट नेक और कॉलर नेक अगर हम बनाते हैं तो हमारा ये जो चेस्ट होता है उसका साइज उतना ही रहता है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे armhol ड्रा कर लिया मैंने। अब देखिए ये जो हमने कॉलर नेक के लिए या shoulder मार्किंग किया था तो वहाँ पे हमें एक इंच डाउन करना होता है। तो देखिए बोट नेक के लिए जो हमने मार्किंग की थी तो इसमें भी हमें हाफ इंच का shoulder इस तरह से डाउन करना होता है। देखिए यहाँ पे मैंने हाफ इंच का निशान लगा दिया है इस तरह से। अब देखिए बोट नेक जब हम बनाते हैं तो हमें गले की चौड़ाई लेनी होती है, तो वो कितना लेते हैं, तो हम नॉर्मली यहाँ पे चार, कभी चार इंच लेते हैं, कभी साढ़े चार इंच लेते हैं, तो वो हम चेस्ट के हिसाब से लेते हैं। तो हमारा जितना चेस्ट ज़्यादा होता है या फिर तो उससे हिसाब से हमें ज़्यादा यहाँ पे गले की चौड़ाई लेनी होती है। तो देखिए अब ये छत्तीस इंच साइज़ है, तो मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच पर इसका निशान लगाऊंगी। देखिए इस तरह से। तो चार साढ़े चार इंच का हमारा ये गले की चौड़ाई होगी बोट नेक में। तो इस तरह से जो हमने हाफ इंच का निशान लगाया था इस तरह से इसको डाउन कर देंगे। देखिए इस तरह से। तो बोट नेक में हमें ऐसे डाउन करना होता है।
अब अगर कॉलर नेक की बात हम करें तो देखिए कॉलर नेक में हमें ढाई इंच का गले की चौड़ाई रखनी होती है, देखिए इस तरह से। और देखिए जो हमने एक इंच डाउन किया था, देखिए इस तरह से डाउन का निशान लगाया था, इस तरह से हमें लाइन खींच देना है। इस तरह से हमारा ये कॉलर नेक में शोल्डर डाउन होता है। अब तो ये हो गया बोट नेक और कॉलर नेक। तो ठीक है, इसके बाद देखिए ये जो ये हो गया हमारा। इसके बाद हम देखेंगे कि नॉर्मली हमारा जो गला डिप होता है, जब साढ़े नौ इंच का गला होता है या दस इंच का गला होता है तो उसके अकॉर्डिंग हमें शोल्डर कितना लेना होता है और गले की चौड़ाई कितनी लेनी होती है। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे टेप रखती हूँ, देखिए। और जो हमारा साढ़े नौ इंच और या दस इंच का जो गले की डीपनेस होती है तो उस हिसाब से हमें देखिए यहाँ पे शोल्डर लेना होता है। तो यहाँ पे हमने कॉलर नेक में ये पूरा पूरा शोल्डर लिया था, तो हमें इसके गले की डीपनेस के अकॉर्डिंग लेना है तो कितना लेंगे, साढ़े नौ या दस इंच के हिसाब से हमें यहाँ पे शोल्डर जो हमने पूरा लिया था उसमें से हमें यहाँ पे सीधा सीधा दो इंच कम कर लेना है। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पर इसका निशान लगाऊंगी। तो सेम निशान हम देखिए नीचे की तरफ भी लगाएंगे। तो ये हमने यहाँ पे देखिए इस तरह से दो इंच कम कर लिया। अब सेम निशान हम नीचे की तरफ भी लगा लेते हैं और इसको हम सीधा कर देते हैं, देखिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर हम armhol के लिए मार्किंग करेंगे तो साढ़े पाँच इंच हमारा ये शोल्डर है तो साढ़े पाँच इंच हमारा ये armhol भी रहेगा छत्तीस इंच साइज़ में। तो देखिए अब इसको मैं सीधा कर देती हूँ, देखिए इस तरह से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमें कोई शोल्डर डाउन नहीं करना है इस तरफ। अब यहाँ पे हम चेस्ट के लिए मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए हमारा जब गला डीप होता है तो यहाँ पे हमारा जो चेस्ट का साइज़ है वो भी थोड़ा कम हो जाता है। तो जो देखिए ये छत्तीस इंच चेस्ट का साइज़ था तो हमने यहाँ नौ इंच पे मार्किंग की थी कॉलर नेक और बोट नेक में। तो ये अब यहाँ पे ये हमें हाफ इंच कम कर लेना है। तो ये कितना होगा, ये साढ़े आठ इंच हो जाएगा। तो ये देखिए अगर गला हमारा जैसा फैलने लगता है, डीप होता है, तो उस हिसाब से ये हमारा चेस्ट साइज़ है वो भी कम हो जाता है। अब देखिए मैं यहाँ पे armhol ड्रॉ कर लेती हूँ इस तरह से। देखिए इस तरह से ये मैंने armhol ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए ये हमारा हो गया। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारा देखिए ये बराबर साढ़े पाँच साढ़े पाँच है शोल्डर और armhol बराबर हमने लिया था। तो इसके बाद हमारा देखिए जब गला साढ़े नौ और दस इंच साढ़े नौ और दस इंच से ज़्यादा हो जाता है। तो इस सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे मार्किंग कर लेती हूँ जो हमने अभी अभी साढ़े नौ या दस इंच के हिसाब से shoulder लिया था, armhol लिया था। तो यहाँ पे मैं दस इंच ले लेती हूँ और इसको सीधा कर देती हूँ। देखिए इस तरह से। तो इससे आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा कि हमने जो देखिए गले की चौड़ाई भी ले लेती हूँ मैं ढाई इंच, तो इससे हमें समझने में आसानी हो जाएगी। देखिए इस तरह से, और गले की जो चौड़ाई है वो भी ढाई इंच ही रहेगी, दस इंच गले में। अब इसको मैं ड्रॉ भी कर लेती हूँ। अब इसके आगे हम देखेंगे दस इंच से ज़्यादा जब गला हो जाता है, देखिए इस तरह से दस इंच से साढ़े दस इंच, ग्यारह इंच, साढ़े ग्यारह इंच या बारह इंच, इस तरह से डीप डीपनेस बढ़ती है गले की पीछे के। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पे ले लेती हूँ साढ़े ग्यारह इंच ले लेते हैं हम, देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैं गले की चौड़ाई भी ले लेती हूँ। तो इसको गले की चौड़ाई हम थोड़ा ब्रॉड कर लेते हैं, यहाँ पे पौने तीन इंच यहाँ पे ले लेती हूँ मैं चौड़ाई। तो देखिए इस तरह से हमारा गला जो है नीचे से थोड़ा ब्रॉड भी हो जाएगा। तो इस उस हिसाब से हमें यहाँ पे अब shoulder लेना है, तो वो मैं यहाँ पे पाँच इंच लूँगी। देखिए इस तरह से पाँच इंच shoulder लेना है। तो देखिए पाँच इंच तो ये shoulder हो गया है, लेकिन हम देखिए सबसे पहले यहाँ पाँच इंच पर मैं निशान लगा लेती हूँ। इस तरह से सीधी लाइन खींच देते हैं। तो देखिए अब ये जो हमने पाँच इंच shoulder लिया है तो हमारा जो armhol है इस साइज़ में तो वो चेंज नहीं होगा। यहाँ पे देखिए shoulder तो कम हो गया, लेकिन जो armhol है वो कम नहीं होगा, तो वो साढ़े पाँच इंच ही हम यहाँ पे रखेंगे। और देखिए इसको इस तरह से मिला देते हैं। तो एक बात यहाँ पे आप समझ लीजिए कि जैसे हमारा डीप नेक होता है, गले की लंबाई बढ़ती है और ज़्यादा डीप होते जाता है, तो वैसे हमारा shoulder भी कम होते जाता है। और जो हमारा ये चेस्ट साइज है वो भी यहाँ पे अब दो पॉइंट कम होगा, क्योंकि देखिए गले की ब्रॉडनेस हमने बढ़ाई थी थोड़ी सी, तो उस उसके बाद ये जो हमारा चेस्ट साइज है वो भी कम हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ इस तरह से armhol भी ड्रॉ कर लिया है। तो देखिए ये हमारा हो गया साढ़े पाँच इंच हमारा armhol रहेगा, और ये जो गले की हमने डीपनेस बढ़ाई है उस हिसाब से shoulder पाँच इंच रहेगा। तो अब इसकी जो चौड़ाई है गले की वो दो इंच रहेगी। दो इंच अगर हम गले की चौड़ाई रखते हैं तो ये हमारा जो पीछे का गला जो है वो बराबर बैठा रहता है और और ब्लाउज के जो कंधे हैं वो गिरते नहीं हैं। तो देखिए इस तरह से अब ये हमारा ये नेक हो गया।
ये जो इस तरह से मैंने गोल शेप में इसको ड्रॉ कर लिया है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये जैसे जैसे गला बढ़ते जाता है, डीपनेस बढ़ती जाती है गले की पीछे की, तो हमारे शोल्डर भी कम होने लगते हैं। देखिए इस तरह से हमें ये चेंजेस करने होते हैं, कॉलर नेक, बोटनेक या फिर डीप नेक होता है हमारा ब्लाउज, तो इस तरह से हमें ये चेंजेस करने होते हैं इसके हिसाब से। तो फ्रेंड्स आप समझ ही गए होंगे कि हमें किस तरह से ये चेंजेस करने होते हैं। तो देखिए इस तरह से आप अगर ये चेंजेस करना सीख गए ना कि शोल्डर और गले की चौड़ाई और armhol कितना लेना होता है साइज़ के हिसाब से, तो आप हर एक साइज़ के ब्लाउज़ की कटिंग आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और आपको ये वीडियो समझ में आई कि नहीं प्लीज़ बताइएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा और आप मेरी सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे और, और नई चीज़ें, नई नई चीज़ें आप सीख सकेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.